आप सभी भगवती वैष्णवों को जय श्री कृष्ण। आज व्रत कार्तिक कृष्ण पंचमी गुरुवार 5-नवंबर-2020 है। आज श्री ठाकुर जी में दीपावली पूर्व का अभ्यंग एवं अभ्यंग का श्रृंगार धराया जाता है। आज का विशेष है दीपोत्सव के पूर्व नियत श्रृंगारों के मध्य इस पखवाड़े में एक बार श्री ठाकुर जी को अवश्य अभ्यंग होता है। इसका दिन नियत नहीं होता परंतु अवश्य है। इसी भाव से आज मंगला दर्शन उपरांत प्रभु को चंदन, आंवला एवं फुलेल सुगंधित तेल से अभ्यंग स्नान कराया जाएगा। अभ्यंग के साथ घेरदार वस्त्र का श्रृंगार भी धराया जाता है। इसमें लाल सरीदार जरी के घेरदार वस्त्र, चोली,सुथन, पटका एवं श्रीमस्तक पर चीरा जरी की पाग धराए जाते हैं। ठाड़े वस्त्र स्याम धराए जाते हैं। आज श्री ठाकुर जी के साज। श्री जी में आज श्याम रंग के आधार वस्त्र के ऊपर झाड़ फानुश एवं सेवा करती सखियों की सुनहरी कशीदे के जरदोरी के काम वाली तथा पुष्पों के सज्जा से कशीदे के हाशिया वाली पिछवाई धराई जाती है। गादी, तकिया एवं चरण चौकी पर सफ़ेद बिछावट की जाती है। आज श्री ठाकुर जी के वस्त्र। श्री जी को आज लाल सरीदार जरी के एवं सुनहरी जरी की तुईलेस की किनारी से सुसज्जित सुथन, चोली एवं घेरदार वागा धराए जाते हैं। ठाड़े वस्त्र श्याम रंग के धराए जाते हैं। आज श्री ठाकुर जी को श्रृंगार। प्रभु को आज छोटा कमर तक हल्का श्रृंगार धराया जाता है। पन्ना एवं सोने के सर्व आभरण धराए जाते हैं। श्रीमस्तक पर लाल सलीदार जरी के चीरा, जरी की पाग के ऊपर सिरपेंच, लूम तथा चमकनी गोल चंद्रिका एवं बाई ओर शीश फूल धराए जाते हैं। श्रीकर्ण में पन्ना के कर्णफूल की एक जोड़ी धराई जाती है। श्वेत पुष्पों की दो सुंदर माला जी धराई जाती है। श्री हस्तक में श्री हस्त में कमल छड़ी, चांदी के वेणु जी एवं वेत्र जी धराए जाते हैं। पट लाल एवं गोटी मीना की आती है। आज श्री ठाकुर जी में संध्या आरती के उपरांत श्री कंठ एवं श्री मस्तक पर धराए जाने वाले श्रृंगार बड़े कर छेड़ान के आभरण धराए जाते हैं। श्री मस्तक पर लूम तुर्रा की सुनहरी धराई जाती है और शयन के दर्शन आज खुलते हैं। आप सभी भगवती वैष्णवों को जय श्री कृष्ण। श्रीनाथजी के नित्य दर्शन के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को।